Hello Friends, Welcome to Digital Classes Digital Classes में आपका स्वागत है PHP Tutorial के 12th Lecture के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे Strings in PHP कि Strings क्या होता है PHP में? सबसे पहले Definition से स्टार्ट करते हैं Strings is a sequence of character sequence of character अगर बहुत सारे characters को sequence में लगा दिया जाए तो एक string बन जाती है जैसे कि Digital Classes यह एक string है इसमें D, I, G, I, T, A, L आगे C, L, A, S, E, S यह सारे के सारे characters हैं इन्दे एक sequence में लगाया हुआ है अगर sequence of characters हो तो इसे string बोला जाता है तो यहाँ पर Digital एक string है Classes भी एक string है और यह दोनों को combination भी एक string कहलाएगा PHP के अंदर strings को दो तरीके से बनाया जा सकता है Single Quotes का यूज करते हुए और Double Quotes का यूज करते हुए तो आगे एक करना सबसे पहले Single Quoted String We can create a string in PHP by enclosing the text in a single Quotes Single Quotes के अंदर भी हम PHP के अंदर string बना सकते हैं It is the easiest way to specify the string in PHP Easy way है बनाने का Here is kept sequences and the variable will not be interpreted देखे इस में क्या होता है अगर आप Single Quotes का यूज करते हुए string बनाते हैं तब हम जो भी variables होते है escape sequences होते है उन्हें हम यहाँ पर interpret नहीं करवा सकते इस line को हम example के तुरूद समझते हैं देखे यहाँ पर हमने एक example लिये इसके अंदर मैंने $x के अंदर एक value डलवा दिये राहूल और एक str1 नाम से मैंने एक string लिये और यहाँ पर single Quotes के अंदर मैंने string के अंदर कुछ characters defined की है hello text और उसके बाद एक variable दिया है $x यहाँ पर variable है और उसको भी मैंने single Quotes के अंदर दे दिया अब जैसे ही मैं इसको echo करवाँगा echo के करवाने पर यह मुझे output क्या देगा output देगा hello text और $x की जंगा पर राहूल चाहिए था मुझे लेकिन इहाँ पर मुझे output के अंदर $x ही मिलेगा देखिए output के आएगा hello text $x तो इस line का जो मतलब था यह हमने अभी line रीड की कि here escape sequences and a variable will not be interpreted कि escape sequences और variable को यह interpret नहीं कर पाता single Quotes अगर आपको variable define करना है तो आपको अलग से use करना पड़ेगा आप single Quotes के अंदर variable को use नहीं कर सकती है यही basic difference होता है single Quoted String और double Quoted String में तो यह एक example हो गया आपका single Quoted String के लिए इस चीज़ को हम run करके भी देख लेते हैं अभी सबसे पहले मैं code को copy कर लेता हूं notepad में जाता हूं अपने notepad में जाकर मैं इसको paste कर लेता हूं इस फाइल को हमें पता है किस नाम से save करना है .php extension के साथ save करना है मैं इससे save कर रहा हूं मैं इसका नाम दे दता हूं abc.php और इसको save कर देता हूं यह मेरी file save हो गई है browser पे जाते हैं browser पे जाके इसको refresh करते हैं मेरे digital classes नाम का folder है मैंने उसी के अंदर save की है तो यहाँ पर देखिए यह show हो गई है abc.php इसके ओपर click करेंगे और यह file हमारी run हो जाएगी देखिए output क्या generate हुआ hello text $x उसने $x को $x ही read किया क्यों क्योंकि हमने single quotes के अंदर इसको use किया था तो इस तरह से हम किसी भी string को screen के ऊपर echo करवा सकते हैं आगे continue करते हैं double quotes string के तरफ in PHP we can specify the string through the enclosing text within the double quotes double quotes का use करते हुए string को define किया जाकते हैं next line यह just opposite है single quotes के कि यहाँ पर escape sequences को और variables को यह interpret करेगा escape sequences का मतलब मैं आपको बता दूँ आपने C language C++ में पढ़ा होगा slash n के बारे में slash t के बारे में जिससे हम क्या करते है next line में enter करना हो यह tab का space देना होता है तो उस tab के जो sequences होते हैं escape sequences बोला जाता है तो उसको भी interpret नहीं कर सकता single quotes double quotes कर सकता है example देखी हमने same example use किया लेकिन इस बार मैंने single quotes की जंगा पर यहां पर double quotes लिया है यहां पर इसको double quotes में रखा है इस example को हम use करके देखते हैं copy किया text को यहां जाके इसकी जंगा पर इसको paste कर देता हूं अब देखी डबल quotes है इसको ctrl s करता हूं save कर दिया browser पर जाते हैं refresh करते हैं देखिए यहां पर अपकी बार प्रिंट हो गया hello text राहूल राहूल क्यों आ गया क्यों क्योंकि अब हमने यहां पर double quotes का use किया है यह देखिए double quotes का use किया है तो यह basic सा difference है दोनों ही string बनाने के तरीके हैं आगे continue करते हैं PHP में string के कुछ functions यह functions क्या करते हैं string के ओपर जो operations perform कराना हो उसे थोड़ा easy बना देते हैं हमें पूरा का पूरा प्रोग्राम नहीं लिखना पड़ेगा just यह predefined functions हैं इनका use करते हुए हम काम कर सकते हैं first function पड़ते हैं str to lower string to2 lower str represent कर रहे हैं string को to2 then lower complete string को इसके अंदर हम as a parameter देंगे string और उसको क्या करेगा lower case में change कर देगा lower case का मतलब क्या है कोई भी later अगर capitalize है तो उसके small में convert कर देगा capital ABCD को small ABCD में convert करने का काम करेगा syntax क्या है आपने function का नाम लिखना है और इसके अंदर एक string नाम का parameter पास करना है और इसका जो output आएगा string type का आएगा जो यह represent कर रहे है यह आपने अलग से नहीं लिखना यह बता रहे है कि इस function का जो output होगा जो करम आएगा वो string type का आएगा और जो अंदर आपने string type का ही character बेजना है parameter बेजना है example देखते हैं यहाँ पर देखिए मैंने capital और small का mixture लिया digital classes जैसे ही मैं इस string को str को इस function में pass करूँगा तो सारे के सारे letters क्या हो जाएगे small हो जाएगे चेक करते हैं इसका output copy कर लेते हैं यहाँ ही जाकर मैं paste कर देता हूं इसी page पर ctrl s करता हूं अब हमारा output के आएगा digital classes सारा का सारा small में लिखाना चाहिए चेक करते हैं देखिए सारा का सारा small हो गया जो भी capital था उसको इसने small बना दिया तो यह एक function है string to lower इसी का just opposite string to upper सारे के सारे letter को क्या कर देगा upper case में convert कर देगा same है string to upper देखिए यहां पर यह upper case में already है यह इसको भी upper case में convert कर देगा run करके देख लेते हैं इसको भी यहां पर जाके मैं इसको वापी से paste कर देता हूं ctrl s कर देते हैं और यहां पर जाकर इसको refresh करते हैं देखिए सारा का सारा इसने capitalize कर दिया तो यह string के functions है जो हमें programming के दोरान जूरत होती है किसी को upper case या lower case करना हो तो हमें पूरा का पूरा functions यूज करने की पूरा का पूरा हमें programming यूज करने की जूरत नहीं है हम ज़स्ट एक छोटा सा function यूज करके अपने काम को easy to use बना सकते हैं next is UC first UC first का मतलब कि upper case first का मतलब only first character को ही upper case में convert करेगा बाकी को नहीं करेगा तो जैसे कि यहाँ पर देखिए digital class है सारा small में लिखा हुआ है बीच में जो space होता है उससे string के अंदर include किया जाता है तो इस पूरी string का सिर्फ पहला D इस D को ही upper case में convert करेगा इस C को upper case में convert नहीं करेगा क्योंकि यह पूरी string है output आपको चेक करवाते हैं मैंने control S करके save कर दिया UC first नाम का function यूज़ कर रहा हूँ output चेक करते हैं देखिए सिर्फ D को ही capitalize किया इसने बाकी को नहीं किया यही स्काउट पुट आएगा same LC first LC first क्या करेगा first letter को small में convert कर देगा lower case first letter बाकी same रहेगा LC first इसमें क्या होगा यह D को small कर देगा यह C जो है वो capital C ही रहेगा string reverse string reverse में क्या करेगा पूरी की पूरी string को reverse कर देगा इसको run करवाके दिखायते हैं आपको यह Digital Classes जो लिखा हुआ है पूरा का पूरा just reverse हो जाएगा यह देखिए इसमें cases में change नहीं होगा जैसा जो lower case में वो lower में रहेगा जो upper में वो upper में रहेगा case change नहीं होगा next function string length यह string की length count करेगा including the space also अगर बीच में कोई space है तो space को भी calculate करेगा जैसे ही यहां पर इसको use करके देखते हैं तो space को include करते हुए 15 characters आने चाहिए let's see देखिए 15 आ गया तो यह string के कुछ functions थे जो कि हम PHP के अंदर during the programming during the web development हम use करते हैं आज के इस वीडियो के लिए इतना ही thank you friends आज क्युम्ष्ग सब्स करें पाल और तो में तेखिए कर देखिए कर देखिए जेखिए अज़